नमस्कार, आइए आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aakash lecture में। और आज हम देखने वाले हैं क्लास 11th chapter 1 के कुछ एमसीक्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिनके आने के चांस बन रहे हैं, उन्हीं एमसीक्यूज़ को हम इसमें लेकर आ रहे हैं। ठीक है, तो आप देखते रहें वीडियो को बिना स्किप किए हुए आखिर तक। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe जरूर कर लें और लाइक बटन को प्रेस कर दें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस लेक्चर की। ठीक है, तो आज का जो सबसे पहला सवाल है वो है कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, किस पर विचार करना है? पहला हैगा खेसर या खच्चर, खेसर या खच्चर। दूसरा हैगा बंद या कामगर मधुमक्खियां। तीसरा हैगा अनुवर्य मानव युगल, अनुवर्य मानव युगल। तो उपरोक्त में से कौन सा, कौन सा या फिर से जीव जनन नहीं करता या करते हैं, इनमें से जो है वो कौन सा इसका राइट है वो हमें बताना है। ठीक है, तो इनमें से हमें बताना है केवल एक सही हैगा या दो, केवल एक और दो सही हैं, केवल दो या तीन सही हैं, केवल तीन सही हैं, केवल एक, दो या तीन सही हैं। इसमें से हमें बताना है इसमें कौन सा सही है। ठीक है, तो अब अगर, अगर हम इस प्रकार देखें कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए, मैं उपरोक्त में से कौन सा या कौन से जनन नहीं कर, अ, सकते। इनमें से हम देखते हैं कौन से जो है वो जनन नहीं कर सकते, तो हम देखते हैं जो खच्चर होता है वो भी जनन नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता? खच्चर जनन नहीं कर सकता। और बंद या कामगर, जो बंद इसमें लिखा ही है, बंद, बंद है मतलब वो कैसा है, बंद है, तो बंद चीज है तो वो तो क्या है, प्रजनन करेगी ही नहीं। तो ये दूसरा भी इसका क्या हो गया, तो इसमें क्या हो गया, पहला और दूसरा दोनों क्या हो गए, ये इस हिसाब से नहीं, मतलब जो है जे जीव जनन, ये दोनों जीव क्या है, जनन नहीं करते हैं। अब तीसरा देखते हैं अनुवर्य मानव युगल। अनुवर्य मानव युगल का मतलब, मतलब ये होता है कि ऐसा, मानव युगल जो निषेचन करने योग्य नहीं होता या फिर जिसमें वीर्य की कमी, इस टाइप के कुछ लक्षण होते हैं, वो होता है अनुवर्य मानव युगल, ठीक है। तो इनमें से जो आंसर बनेगा वो बनेगा डी। और इसकी शुद्धता के लिए हम देखते हैं इसका आंसर, तो क्या बन रहा है आंसर? डी। यानी निम्नलिखित पर विचार कीजिए, जिसका आंसर बन रहा है एक, दो और तीन। इसके तीनों के तीनों जो आंसर हैं वो कैसे हैं? सही हैं, ठीक है, इसका ये आंसर बन रहा है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। पर विचार कीजिए, यानी इन पर विचार कीजिए या कुछ और है। अच्छा, तो इसमें कह रहा है जैविक उपापचयी क्रियाओं के संदर्भ में, यानी जो जैविक उपापचय क्रिया होती हैं उनके संबंध में, तो क्वेश्चन क्या है कि जैविक उपापचयी क्रियाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कुछ कथन दिए गए हैं, इन पर क्या करना है? विचार करना है। तो मानव शरीर में होने वाली सभी रासायनिक क्रियाएं जैविक उपापचयी क्रियाएं हैं, यानी मानव जो शरीर में जो होने वाली सभी जो रासायनिक क्रियाएं हैं वो कैसी हैं? जैविक हैं। मतलब मानव शरीर में जो होने वाली सभी क्रियाएं हैं वो कैसी हैं? जैविक हैं। पहला ये कह रहा है पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट कहता है कि किसी भी निर्जीव में, किसी भी निर्जीव में ये क्रियाएं नहीं होती हैं, यानी जो क्रिया होती हैं उपापचयी यानी मेटाबॉलिज्म क्रियाएं वो किसी निर्जीव में नहीं होती हैं। दूसरा ऑप्शन ये कह रहा है। अब तीसरा कह रहा है कि जैविक उपापचयी क्रियाओं को जीव के शरीर से बाहर परख नली में भी कराया जा सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं? तो इन क्रियाओं को परख नली में कराया सकता है, ये तो इसका क्या आएगा ऑब्जेक्ट गलत ही हैगा। तो इसमें तीन को तो हमको सही कहीं रखना ही नहीं है, तो इस हिसाब से इसमें तीन आ रहा है, इसमें तीन आ रहा है, तो ये दोनों क्या है? गलत हैं। अब इनमें से दो बच रहे हैं आंसर, उन दो में से हमें एक को बनाना है, ठीक है। अब इसमें देखेंगे हम कि मानव शरीर में होने वाली सभी रासायनिक क्रियाएं जैविक होती हैं। हाँ होती हैं, ये तो सही है। और जो जैविक क्रियाएं यानी मेटाबॉलिज्म क्रियाएं हैं वो किसी निर्जीव में नहीं होती, ये सिर्फ सजीव में होती हैं। तो एक और दो इसके क्या है? सही आंसर हैं, एक और दो, यानी पहला वाला इसका आंसर कैसा है? राइट है, ठीक है। तो अब हम इसकी करते हैं शुद्धता, तो इसका कौन सा राइट है? ये हमने बताया, दूसरे का राइट है, पहला और दूसरा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कि जीवों के वैज्ञानिक नाम की पद्धति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी जीवों के वैज्ञानिक वैज्ञानिक नाम की पद्धति के जो संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर जो वैज्ञानिक नाम है वो उसके संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं। तो पहला जिसमें दिया गया है वो है कि पौधों के लिए वैज्ञानिक नाम का आधार international code of zoological nomenclature I C Z N में दिया गया है। ठीक है, दूसरा हैगा कि जीवों के वैज्ञानिक नाम की द्विनाम पद्धति कैरोलस लीनियस द्वारा सुझाई गई थी। ठीक है, तीसरा हैगा द्विनाम पद्धति में पहला शब्द जाति, पहला शब्द जाति संकेत पद होता है, जबकि दूसरा शब्द वंश नाम होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सत्य हैं? इनमें से हमें ये बताना है कि कौन से कथन जो हैं वो कैसे हैं, सत्य हैं। ठीक, इसमें हमें ये बताना है कि कौन से जो कथन है वो क्या है, सत्य हैं। हम पहले क्वेश्चन पर गौर करते हैं कि पौधों के लिए वैज्ञानिक नाम का आधार international code of zoological, zoological क्या, जूलॉजिकल, जूलॉजिकल, तो जूलॉजिकल से ही समझ में आ रहा है जू यानी जंतु, तो इसमें पादप नहीं है, इसमें क्या है, जंतु। पहला ऑप्शन क्या है, गलत, क्योंकि जंतुओं को नहीं किया जाता। आई सी जेड एन में जंतु, इसमें पौधों को नहीं जंतुओं को किया जाता है इसके अंतर्गत नामकरण। ठीक है, अब दूसरा हैगा कि जीवों के वैज्ञानिक नाम की पद्धति, द्विनाम पद्धति कैरोलस लीनियस ने दी थी, ये तो हम जानते हैं, ये क्या है, सही ऑप्शन है। अब तीसरा हैगा कि द्विनाम पद्धति में पहला शब्द जाति संकेत पद, पहला जाति का होता है, नहीं होता, पहला किसका होता है, वंश का होता है। सॉरी गलत दिखा, किसका होता है, वंश का होता है। दूसरा किसका होता है, जाति का होता है। दूसरा वाला किसका होता है, जाति का होता है। तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये सही है, यानी कि केवल दूसरा वाला सही है। चलो इस शुद्धता की हम इसकी शुद्धता देख लेते हैं क्या है, तो ये सही है। कौन सा सही है, दूसरा वाला। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं चार, यानी वर्ग की पदानुक्रम यानी टैक्सिनॉमिकल हरवे हेरेंसी जो हैं के अंतर्गत आने वाले वंश यानी जीनस उप वर्ग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? अब आता है प्रत्येक वंश जो होता है, प्रत्येक वंश में एक अथवा एक से अधिक जाति संकेत पद हो सकते हैं। प्रत्येक वंश में एक या अथवा एक से अधिक जाति संकेत पद हो सकते हैं। दूसरा हैगा, शेर, चीता तथा बिल्ली तीनों एक ही वंश के अंतर्गत आते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। तो इसका हमको चयन करना है सही उत्तर का, ठीक है। तो इसमें हमको सही उत्तर बताना है। तो प्रत्येक वंश में एक अथवा एक से अधिक जाति संकेत पद हो सकते हैं, ये क्वेश्चन राइट है, पहला ऑप्शन सही है। अब देखते हैं दूसरे ऑप्शन का, शेर, चीता तथा बिल्ली ये एक ही वंश में आते हैं? नहीं, एक वंश में तो नहीं आते। तो इसका कौन सा है? केवल पहला राइट है, केवल पहला वाला क्या है इसका राइट है, ठीक है। अब हम अगला या इसी को देखते हैं, इस ये क्वेश्चन हमारा सही था या गलत? तो पहला सही था, ये क्वेश्चन चौथा सही था। अब पांचवा क्वेश्चन हैगा, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट निम्नलिखित में से कहाँ पर उपस्थित लिखा है? ये उपस्थित लिखा गया तो हावड़ा में है, लखनऊ में है, नागपुर में है या फिर चेन्नई में है? जल्दी से आप इसको बताइए, हावड़ा, लखनऊ, नागपुर या चेन्नई, कहाँ पर ये स्थित है? चलिए बताइए कहाँ पर ये स्थित है? इन चारों में से कहाँ पर स्थित है ये? हावड़ा, लखनऊ या फिर नागपुर या फिर चेन्नई, कहाँ पर स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लखनऊ में। चलो देखते हैं क्या आंसर बन रहा है इसका। सिस्टम के साथ बन रहा है लखनऊ, तो हमने भी क्या बताया था? लखनऊ ही बताया था, सही है। आगे चलते हैं कि जीवधारियों के वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? जो जीवधारियों की वर्गीकरण की जो सबसे छोटी इकाई वो होती है वो क्या होती है? जाति होती है, वंश होता है, गण होता है या फिर जगत होता है? तो जीवधारियों की वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? जाति होती है, ये हम जानते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि वर्गीकरण में सर्वोच्च संवर्ग कौन सा है? जाति, प्रभाग, संघ या जगत? कौन सा इसमें जो है वो सर्वाधिक है? तो कौन सा आएगा? जगत। जगत जो होता है वो सबसे बड़ा प्रभाग होता है। द्विनाम पद्धति का प्रतिपादन किसने किया था? जॉन रे ने, कैरोलस लीनियस ने या अर्नेस्ट मायर ने? इनमें से किसी ने नहीं। किसने किया था द्विनाम पद्धति का? ये हम पहले भी देख चुके हैं अभी के अभी। द्विनाम पद्धति कैरोलस लीनियस, ठीक है, इन्होंने किया था। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, चौथा क्वेश्चन हैगा कि आम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है?
सोलेनम ट्यूबेरोसम या लाइकोपार्किकॉन एक्यूलेंडम या फिर मैंजीफेरा इंडिका या पिटूनिया इंडिका। क्या होता है? मैंजीफेरा इंडिका। लेकिन इसमें कभी-कभी लिन, लिन भी लिखा आ जाता है, मैंगीफेरा इंडिका लिन। तो इसका आंसर यदि मैंगीफेरा इंडिका लिखा आता है और दूसरे ऑप्शन में मैंगा, मैंगीफेरा इंडिका लिन लिखा आता है तो इसका आंसर जो राइट होता है वो होता है मैंगीफेरा इंडिका लिन, क्योंकि लिन इसका जो होता है वो कैलरस लीनियस की पद्धति के द्वारा इसमें हुआ है, इसलिए उसे लिन लग देते हैं। लिन इसका परफेक्ट नाम होता है। ठीक है, अब आता है निम्न में से किसका वास्तविक अस्तित्व है? जाति का अस्तित्व है, वंश का अस्तित्व है, या फिर वर्ग का है, या जगत का है? तो किसका जो है वास्तविक अस्तित्व है? तो वो किसका है? जाति का वास्तविक अस्तित्व है। अब आता है द्विनाम पद्धति में कौन से दो नाम होते हैं? कुल और वंश का, गण और कुल का, वंश और जाति का, जगत या किस्म का। तो किसका होता है? पहला होता है वंश का, दूसरा होता है जाति का। ठीक है, ये हो गया। अब आ जाता है न्यूलिस्टेमेटिक शब्द किसने दिया था? लीनियस ने, हुकर ने, मायर ने या जूलियस हक्सले ने? किसने दिया था बताइए इन चारों में से जल्दी से जल्दी। तो वो दिया था जूलियस हक्सले ने। किसने दिया था? जूलियस हक्सले ने ये शब्द सबसे पहले दिया था। किसने दिया था? जूलियस हक्सले ने। अब आज का जो हमारा सेशन था छोटा था, क्लास इलेवेंथ का था इसलिए छोटा था, ट्वेल्थ का होता तो थोड़ा बड़ा होता। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद, धन्यवाद।
अवेलेबल है, बदले अपनी सोच तो बदलेगा जीवन। वैसे इसकी सॉफ्ट कॉपी आप सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, तो अगर आप सिर्फ सॉफ्ट कॉपी पढ़ना चाहते हैं तो आपको खरीदने की जरूरत नहीं है। ओके, दोनों दोनों गए, किताब लेके आए, दोनों ने master your thoughts master your life. तो रुपेश, रुपेश गया, आ, मैं दूसरे का नाम भूल गया। रुपेश गया, रुपेश ने किताब खोली एंड पढ़ने लगा। रुपेश ने पहला पन्ना पढ़ा, आंखों ने कहा सो जा। रुपेश ने कहा नहीं, मैजिक ऑफ थिंकिंग रिच। रुपेश ने दूसरा पन्ना पढ़ा, माइंड ने, आंखों ने, बॉडी ने, सबने कहा रुपेश सो जा। और राइट, रुपेश ने कहा नहीं नहीं, मैजिक ऑफ थिंकिंग रिच। लेकिन रुपेश ने तीसरा पन्ना जब तक पढ़ा, रुपेश गिव अप कर गया। रुपेश अपने सबकॉन्शियस माइंड के सामने हार गया। रुपेश का कॉन्शियस माइंड कह रहा था पढ़ ले, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड जिसने पूरी बॉडी को, पूरे यू नो जहन को गवर्न कर रखा, उसने कहा सो जा सो जा। रुपेश ने तीन पन्ने पढ़े, रुपेश सो गया।
लेकिन अब मैं भूल गया उस बंदे का नाम तो दूसरा बंदा मान लीजिए करण। करण सीख के आया इस वर्कशॉप में कि यार लक्ष्मी चाहिए तो सरस्वती लानी पड़ेगी, सरस्वती लाने के लिए किताब पढ़नी पड़ेगी, सरस्वती लाने के लिए नॉलेज पे काम करना पड़ेगा, एटीट्यूड पे काम करना पड़ेगा, स्किल्स पे, स्ट्रेटजी पे, हैबिट्स पे, और ये सभी चीजों पे काम करने के लिए किताब बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। Master your thoughts master your life किताब लेके, sorry sorry guys, master your thoughts master your life किताब लेके रुपेश सॉरी करण करण बैठा।
करण
करण ने पहला दूसरा तीसरा पन्ना पढ़ा, नींद आने लगी, उसकी बॉडी ने कहा सो जा। करण ने कहा नहीं, करण ने चुप, बाद
माइंड को बोला करण ने आज के बाद बीच में मत बोल, मैं पढ़ रहा हूं ना अभी।
करण करण का सबकॉन्शियस माइंड डर गया, साला करण में इतना गुस्सा मैंने देखा नहीं कभी।
करण
करण का माइंड, करण का कॉन्शियस माइंड कह रहा था पढ़, सबकॉन्शियस बोला सो जा। करण ने अपने सबकॉन्शियस बोला को बोला चुप हो जा, चुप।
करण
करण ने पढ़ना शुरू किया, 25-30 पेजेस पढ़े, 25-30 पेजेस जैसे तैसे करण ने पढ़े। करण का सबकॉन्शियस माइंड फिर से बोला सो जा। करण ने कहा चुप। करण उठा, बिस्तर से उठा और चलने लगा, चलते चलते पढ़ने लगा। करण ने अब चलते चलते पढ़ने के कारण उसकी नींद थोड़ी गायब हुई और अब करण ने 45-50 पेजेस पढ़ लिए। जब करण ने 45-50 पेजेस पढ़ लिए, रात को 12:30 बजने लगे। करण के सबकॉन्शियस माइंड ने फिर कहा करण सो जा,
करण
करण सो जा। करण ने फिर से अपने माइंड को कहा चुप हो जा, चुप हो जा। करण वापस से गया, you know kitchen के अंदर गया, उसने अपने लिए चाय बनाई और चाय बना के उसने चाय पी, अपनी नींद भगाई, फिर से आधा घंटा पढ़ा, फिर 10 पेजेस पढ़े। करण को फिर से नींद आने लगी। करण के सबकॉन्शियस माइंड ने कहा सो जा। करण के कॉन्शियस माइंड ने कहा चुप हो जा। करण बाथरूम में गया, उसने अपना मुंह धोया और उसने फिर से पढ़ना शुरू किया। और जब करण रात को सोया तब करण 75 पेजेस पढ़ चुका था। अगले दिन सुबह करण एंड राशिद, राशिद नाम है या कोई भी, रशीद जो भी नाम था, ऋषभ, I don't know, दोनों बंदे जब अगले दिन सुबह उठे, पहले वाले का दिमाग सिर्फ 3 पेज ऊपर गया, लेकिन करण का दिमाग 75 पेजेस डेवलप हो चुका था।
अब
अब दूसरे दिन इस बंदे ने किताब उठाई नहीं, लेकिन दूसरे दिन करण का दिमाग 150 पेजेस ऊपर। तीसरे दिन इसने किताब पढ़ने का कभी दिमाग में भी ख्याल नहीं लाया और इसने ये सोच लिया वर्कशॉप में कभी भी डेवलपमेंट नहीं होता, लेकिन करण का दिमाग 250 पन्ने ऊपर। और जब एक साल बाद की बात आई तो ये बंदा तो इधर ही रहा, लेकिन करण 20 किताबें ऊपर। एंड दोस्तों 3 साल बाद करण दोनों के दोनों 10,000 कमा रहे थे। 3 साल बाद करण कमाने लगता है 3 लाख रुपए महीना, और ये बंदा 10,000 से पहुंचता है 25,000 रुपए महीना। Do you know what is the difference?
Difference.